आज के बाद आप मूली के पत्तों को फेंकने से पहले कम से कम सौ बार सोचेंगे, क्योंकि जब भी हमारे घर में मूलियाँ आती हैं तो हम सोचते हैं कि अब पत्तों का क्या करेंगे, इनका तो कोई यूज़ नहीं है। तो आज हम इन मूली के पत्तों का एक ऐसा यूज़ करेंगे जो कि आप बार बार मूली खरीदते समय मूली के पत्तों को ज़रूर अपने साथ लाएँगे। तो हेलो फ्रेंड्स, Ranu ki apni rasoi में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो देर न करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी recipe को बनाना। रात में भिगो कर रख दिया था और ये देखिए, ये पूरी अच्छी तरह से भीग चुकी है और इसके पूरे छिलके ऊपर आ चुके हैं। तो अब इसको हम एक बड़े बाउल में डाल के अच्छे से पहले धो लेते हैं तीन चार पानी में। हालाँकि जब तक ये पूरा अच्छे से साफ पानी ना निकलने लगे और इसके पूरे छिलके ना निकल जाएं तब तक इसको अच्छे से धोएंगे। तो ये देखिए, मैंने इसको धुल के रख लिया है और इसके पूरे छिलके निकल चुके हैं। अब ये पिसने के लिए एकदम है तैयार। तो इसे अब हम एक मिक्सी जार में डालेंगे और थोड़ा-थोड़ा करके इसको पीस लेंगे। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, क्योंकि मूंग की दाल बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होती है। इसमें बिना पानी डाले भी आप इसको बड़े आराम से पीस सकते हैं। इसमें थोड़ा सा डालेंगे अदरक के टुकड़े, हरी मिर्च और थोड़ा सा इसमें डाल देते हैं धनिया की पत्ती, ताकि इसका बहुत ही अच्छा कलर आए। अब इसको अच्छे से इसका फाइन पेस्ट तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए, ये अच्छे से पिस चुकी है, क्योंकि मैंने पानी नहीं डाला था ना इसमें। पानी डाल देने से बहुत ही ज़्यादा गीला सा हो जाता तो फिर हमारी recipe अच्छे से नहीं बन पाएगी। तो इसमें थोड़ा सा डाल दिए हैं jeera powder, थोड़ा सा हींग पाउडर और थोड़े से डाल देते हैं लाल मिर्च पाउडर इसमें। और अपने आप काट लेते हैं मूली के पत्तों को, एकदम बारीक काटना है चॉपर से। ये देखिए, मैंने इनको कट करके रख लिया और इसमें मिक्स कर देते हैं। और अच्छी तरह से इन सभी इंग्रेडिएंट को मिक्स करने के बाद इसमें डाल देते हैं स्वाद अनुसार अपना नमक। अब इन सभी को अच्छे से मिला लेंगे। चम्मच से मिला लीजिए, हाथों से मिला लीजिए, क्योंकि हाथ से मिला लेते हैं तो जल्दी हो जाएगा। तो ये देखिए, मैंने पूरे मिक्सचर को अच्छे से मिला लिया है और तेल गर्म होने के लिए रख दिया था, तो तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब छोटे-छोटे बना लेते हैं अपने पकोड़े। तो ये देखिए, सुबह के नाश्ते के लिए ये बहुत ही हेल्दी आपका नाश्ता होगा। इसे जब चाहें आप इसको तब बनाकर खा सकते हैं और ये कभी भी किसी भी तरह की इसमें कोई आपको नुकसान नहीं होने वाली है। तो ये देखिए, अब हमारे गर्मा गर्म सफ़ेद मूंग दाल के और मूली पत्ते के पकौड़े बनकर सर्व करने के लिए हैं तैयार। तो ये देखिए कितने क्रंची हैं, वाह! आप एक बार बनाकर खाएंगे, यकीन मानिए आप पहली बार में ही इसके दीवाने हो जाएंगे। तो ऐसी ही एक नई recipe के साथ मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।